तो दोस्तों, आज मैं आपको दमा, स्वास रोग, मरदाना, कमजूडी, कमर का दर्द, वात का दर्द, शरीर के अंग सुन हो जाना, फालिस, लकवा, गठिया, जैसे रोगों को दूर करने का बहुत ही आसान, बहुत ही अच्यूक, और सधी बताऊंगा, इसमें ज़्यादा खर्च नहीं है दोस्तों, बस आपको लेना है लोबान, लोबान सब जानते हैं दोस्तों, आपको पिसी भूई, लोबान लेना है, बारिक पिसा हुआ लोबान, दो से चार रत्ती, दो से चार रत्ती, यानि एक से दो ग्राम, गरम पानी से, खेलाने से, फेफ़डों की नलियों में जमा हुआ बलगम, पतला हो करके निकल जाता है, और दमा में सांस की कठनाई से आने वाला सांस रोग ठीक हो जाता है, और इसका इस्तेमाल करके दोस्तों, मरदाना ताकत भी पैदा होती है, और मार्केट में आपको लोबान का तेल मिल जायागा दोस्तों, इस लोबान के तेल को मालिस करते रहने से वात का दर्द, कमर का दर्द, शाटिका का दर्द, लकवा का दर्द, फालिस का दर्द, या फिर फालिस हो जाना गठिया, वात, लकवा, शाटिका, शरीर के अंग सुन हो जाना इन सब रोगों को दूर किया जा सकता है सिर्फ लोबान के तेल के मालिस से इसका बहुत अच्छा चमतकारिक प्रेडाम देखने को मिलता है बहुत ही अच्छी होसे भी है दोस्तों, इसका भी कोई साइड इफेक्ट नहीं है इसका इस्तेमाल करके बहुत ही आसानी से रोगों को दूर किया जा सकता है और दोस्तों, जिनको पुरानी गठिया है, साटिका है, जोडों का दर्द है जोडों में सूजन हो जाती है, पुराना कमर का दर्द है, ग्रिधसी है जैसिफ, साटिका, फालिस, रोग दूर हो जाते हैं, रस्मरण सकती, बहुत बढ़ जाती है सर्दियों में ही इसका परियोग करें दोस्तों, इसमें आपको ज्यादा कुछ नहीं लेना है इसमें लेना आपको मालकांगनी का तेल, पाँच से तस बुंद, दूद में मिलाकर, शुबा साम पीते रहने से किसी वी परकार का, जोड का दर्द, सूजन, पुराना कमर का दर्द, गठिया, ग्रिधसी, साटिका, हालिस, जैसे रोगों को दूर कर सकते हैं असमरर सक्ती बढ़ जाती है दोस्तों, इसका इस्तिमाल सर्दियों में ही करें, गर्मियों में इसका इस्तिमाल ना करें दोस्तों, क्योंकि ये बहुत ही गर्म होती है इस तेल की कुछ बुंदे, लिंक पर मालिस करने से, मर्दाना ताकत बहुत अधिक बढ़ जाती है बहुत इच्छे प्रेडाम देखने को मिलेंगे, बहुत अच्छे ही गुड मिलते हैं, इसे फायदा ही फायदा होता है दोस्तों, दुक्सान की कोई गुंजाज नहीं होती, यह कुली तरह से आयरवेद है, नेशुरल है, यह किसी प्रकार का साइड एफेक्ट नहीं देता है दोस्तों, दोस्तों इसका इस्तेमाल करें, लाव उठाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, आज के लिए वस इतना है, धन्यवाद